परिचाय ताखी, तुम इन संख्याओं को एक कोश्ठक में क्यो लिख रही हो? ये केवल एक कोश्ठक नहीं है क्या तुम भूल गए? हमारे गणित के शिक्षक ने दो दिन पहले हमें क्या सिखाया था? अरे हाँ, आव्यू, तो क्या तुम किसी प्रश्ण को हल कर रही हो? हाँ, मैं आव्यू के परिवर्थ निकाल रही हूँ परिवर्थ? वो क्या है? लगता है कि तुम कक्षा में उपस्थित नहीं थे शिक्षक ने हमें आव्योह का परिवर्थ निकालना सिखाया था अरे, क्या तुम बता सकती हो कि परिवर्थ कैसे निकालते हैं? हाँ, जरूर, आओ, मैं तुम्हें समझाती हूँ उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आव्योह का परिवर्थ ग्याद करना परिवर्थ के गुण धर्म को समझना सम्मेत तथा विशम सम्मेत आव्योह को परिभाशित करना आव्योह पर प्रारंभिक संक्रियाओं को जानना प्रारंबिक संक्रियाउं द्वारा एक आवियू का व्यूत करम निकालना आवियू का परिवर्थ एक वो आवियू है जो एक दिये गए आवियू की सभी बंग्तियों को संभों में तथा इसके विप्रीत या परिवर्थित करने से निर्मित होता है आवियो एक के परिवर्थ को इस प्रकार लिखा जाता है उधारनार्थ आवियो पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती एक दो तीन दूसरी पंक्ती चार पांच छे का परिवर्थ बराबर है आवियो पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती 1, 4, दूसरी पंक्ती 2, 5, तीसरी पंक्ती 3, 6 के आवियो के परिवर्त के गुण धर्म यहां आवियो के परिवर्त के निम्नलिखित गुण धर्म दिये गए हैं परिवर्त के उधारण यदि ए दिया गया है तब सिद्ध कीजे कि आवियो ए का परिवर्त गुण ए बराबर है तस्समक आवियो के ए दिया गया है अतैव इसका परिवर्त ए डैश आवियो पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती कॉस अल्फा माइनस साइन अल्फा दूसरी पंक्ती साइन अल्फा कॉस अल्फा है ए परिवर्त तथा ए का गुणन करके हल करने पर हमें प्राप्थ होता है एका परिवर्थ, ए बराबर है तस्समग आव्यू के इती सिध्धम सम्मित तथा विशम सम्मित आव्यू आव्यू के दो महतपूर्ण वर्क हैं जिन्हें परिवर्थ संक्रियाओं के संदर्व में संग्षिप्त रूप से परिभाशित किया जा सकता है सम्मित आव्यू एक वास्तविक आवियू A को सम्मित कहा जाता है यदि आवियू A का परिवर्थ बराबर हो आवियू A के ए एक सामान ने दू गुणा दू सम्मित आवियू है विशम सम्मित आवियू एक वास्तविक आवियू A को विश्यम सम्मित कहा जाता है, यदि आवियू A का परिवर्थ बराबर हो आवियू रिन A के। यहां A एक सामाने दू गुणा दू विश्यम सम्मित आवियू है। प्रमय एक वास्तविक संख्याओं की प्रविश्टियों समेथ किसी वर्ग आवियू A के लिए A जमा A- एक सम्मित आवियू है तथा A घटा A- एक विश्यम सम्मित आवियू है। प्रमय दो किसी भी वर्ग आवियू को एक सम्मित तथा एक विश्यम सम्मित आवियू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। उधारण सिद्ध कीजिये कि दिया गया आवियू A एक विशम सम्मित आवियू है हमें A दिया गया है अथा A परिवर्थ निम्न है हम देख सकते हैं कि ये घटा A के बराबर है अतैव A डेश बराबर घटा A इस प्रकार A एक विशम सम्मित आवियू है आवियू पर प्रारंबिक संक्रियाएं रेखिय प्रणाली को हल करने अथवा व्योथ करम निकालने में आवियू के लिए प्रारंबिक संक्रियाएं मैतिपूण भूमी का निभाती हैं उनका प्योग अन्य करनाओं के लिए भी किया जा सकता है। एक आव्युख पर छै प्रकार की प्रारंभिक संक्रियाएं अथ्वा रूपांतरण किये जाते हैं, जिन मेंसे तीन पंक्तियों तथा तीन इस्तंभों पर होती हैं। हम केवल प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाओं की जड़्चा करेंगे, किन्तो आप इन्हें आसानी से इस्तंभों में बदल सकते हैं। प्रारंभिक पंक्ति संक्रियाएं दो पंक्तियों का रूपांतरण एक अशुने संक्या के साथ एक पंक्ति का गुणा करना एक पंक्ती में किसी अन्ने एक पंक्ती को एक संख्या से गुणा करके जोड़ना प्रारंभिक पंक्ती संक्रियाएं चलिए अब बारी-बारी से इन्हें देखते हैं दो पंक्तियों का विनिमय प्रतिकात्मक रूप से आईवी तथा जेवी पंक्ती के विनिमय को निम्न द्वारा निरुपित किया जाता है एक पंक्ती में अशुन्ने संख्या से गुणा करना प्रतिकात्मक रूप से आईवी पंक्ती के प्रतेक अव्यव में केसे गुणा को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है जहां शोने के बराबर नहीं है एक पंक्ती में किसी अन्ने एक पंक्ती को एक संख्या से गुणा करके जोड़ना प्रतिकात्मक रूप से आईवी पंक्ती के अव्यवों में जहवी पंक्ती के संगत अव्यवों को केसे गुणा करके जोड़ने को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है जब इन संक्रियाओं को पंक्तियों पर निश्बादित किया जाता है तब इन्हें प्रारंभिक पंक्ति संक्रिया कहा जाता है तथा जब इन्हें संभूं पर निश्बादित किया जाता है तब इन्हें प्रारंभिक स्तंब संक्रिया कहा जाता है व्यूत करम्डिये आव्यू एक N गुणा N आव्यू A को गैर विलक्षन अत्वा व्यूत करम्डिये कहा जाता है यदी और केवल यदी एक N गुणा N का आव्यू B का स्थित्व इस तरह हो कि A B बराबर B A बराबर I N जहां I N एक तस्समग आव्यू है आव्यू B को A का व्यूत करम आव्यू कहा जाता है इस उधारन को देखें यहां A तथा B दिये गए हैं हम आसानी से जान सकते हैं कि A B बराबर B A बराबर तस्समग आव्यू इस प्रकार A व्यूत करम्डिये है तथा B उसका व्यूत करम है प्रारंबिक संक्रियाउं तवारा आवियू का विद्करम आवियू का विद्करम ग्याद करने का ये एक मसेदार तरीका है हम पंक्तियों के साथ आसपास नज़र टालते हैं जोड़ना, गुणा करना, तथा उनका गमा गमन करना जब तक हम तस्वमख आवियू, आई के भीतर आवियू यह नहीं बना लेते। तथा एक तस्वमख आवियू में बतलाव करने से यह ज़ादूई धंग से व्युतक्रम में बदल जाती है। प्रारंभिक पंक्ती संक्रियाएं, साधारन संक्रियाएं हैं जैसे पंक्तियों को जोड़ना, गुणा करना, तथा गमा कमन करना आईए हम अगली स्क्रीन में एक उधारन के माध्यम से इसे समझते हैं उधारन एक आवियूत करम ग्याद कीजिए हम आवियू ए से शुरू करते हैं और इसे एक तस्समक आवियू आई के साथ इसके आगे लिखते हैं ये समवर्धित आवियू कहलाती है अब हम ए यानि बाई तरफ के आवियू को तस्समक आवियू में बदलने के लिए अपना सर्वश्रेष्ट प्रयास करते हैं तथा इस पर हर संक्रियां को लगा कर अव्यवों को चढ़ा कर दाया पक्ष बनाते हैं। किंदो हम केवल प्रारंविक पंक्ती संक्रियाईं ही कर सकते हैं, तथा हमें ये पूरी पंक्ती के साथ करना होगा। आव्यू आई के बाद आव्यू एसे शुरू करते हैं। इस उधारन में हमारा पहला कदम पंक्ती दो में पंक्ती एक को जोड़ना है। फिर पंक्ती एक में पांच से भागते हैं। तथ पश्चात प्रथम पंक्ती का दो गुना लें। तथा दुवितिये पंक्ती से इसे घटाएं। घटा एक बटे दो से दुवितिये पंक्ती को गुणा करें। अब दुवितिये और तुरितिये पंक्ती को गमा गवन यानि आपस में बदलें। अन्तता तुरितिये पंक्ती को दुवितिये पंक्ती से घटाएं। और हम टू ग्यात कीजिए यदि निम्न आवियू दिया गया है। अब गढ़ना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है x बराबर प्लस माइनस चार वर्कमोल तीन। उधारण दिये गए आवियू का व्यूत करम ग्यात कीजिए। माना कि a दिया गया आवियू है। हम जानते हैं कि एको ए आही के रूप में भी लिखा जा सकता है। अब गढ़ना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है। इस समी करण में बाइन तरफ हम देख सकते हैं कि आवियू की प्रथम पंक्ती के सभी अव्यव शून है। अदैव a के व्यूत करम का अस्तित्व नहीं है। क्या आप जानते हैं। एक आइता कार आवियू व्यूत करम आवियू के अभिभूत नहीं होता है। चुंकि गणन b a तथा a b को परिभाशित तथा समान करने के लिए ये आवशक है कि आवियू हों, a तथा b समान कोटी के वर्क आवियू हों। यदि आव्यू B आव्यू A का व्यूत्करम है, तब आव्यू A भी आव्यू B का व्यूत्करम होगी। व्यूत्करम आव्यू की अद्वित्तियता, एक वर्क आव्यू का व्यूत्करम, यदि अस्तित्व में हो, तो वो अद्वित्यत होता है। यदि A तथा B, समान कोटी की व्यूतक्रम निये आवियों हैं, तब AB का व्यतक्रम बराबर होगा, B के व्यतक्रम, गुणा A के व्यतक्रम के. स्वारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. यदि A पराबर AIJ M कुणा N है, तब A- अथवा A का परिवर्थ बराबर AJI N कुणा M, यहां आवियों के परिवर्थ के निमनलिखित गुणधर्म दिये गए हैं. आवियों A एक सम्मित आवियों है, यदि A- पराबर A हो, किसी वर्ग आवियों को एक सम्मित तथा एक विशम सम्मित आवियों के योगफल के रूप में निरूपित किया जा सकता है. एक आवियों की प्रारंभिक संक्रियाएं इस प्रकार हैं, यदि A और B दो वर्ग आवियों इस तरह से हैं, कि A-B बराबर B-A बराबर आई, तब आवियों B आवियों A का वियोत करम होती है, तथा A वियोत करम त्वारा निरूपित किया जाता है, तथा आवियों A आविय पी का वियुत्करम होती है एक वर्ग आवियु का वियुत्करम अद्वित ये होता है यदि अस्तित्व में हो तो